अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज जो टॉपिक हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं वो है damped oscillations. Damped oscillations क्या होती हैं? The oscillation of a system in presence of some resistive force. अगर एक बॉडी में वाइब्रेशन प्रोड्यूस हो रही है और उस बॉडी में कोई friction ना हो या फिर आ, कोई रेजिस्टिव फोर्स ना हो, यानी कि फ्रिक्शनलेस हो एक बॉडी की वाइब्रेशंस और कोई ऐसी फोर्स ना हो जो कि उसको रेजिस्ट करवा रही हो, तो इनडेफिनेटली वाइब्रेशन का साइकिल चलता जाएगा, चलता जाएगा, रुकेगा नहीं। तो ऐसी वाइब्रेशन का साइकिल जिसके अंदर कोई रेजिस्टिव फोर्स प्रेजेंस हो, प्रेजेंट हो, यानी कि ऐसी फोर्स प्रेजेंट हो जो कि उसको रोके एक सर्टेन टाइम पीरियड के बाद, उसको कहते हैं damped oscillations. अगर रेजिस्टिव फोर्स नहीं होगी और friction नहीं होगी एक बॉडी में तो इनडेफिनेट oscillations होती चली जाएंगी, यानी कि मुसलसल oscillation, मुसलसल वाइब्रेशन होती चली जाएगी। Friction किस लिए हमें रिक्वायर्ड होती है? टू रिड्यूस मैकेनिकल energy. एक बॉडी में जब वाइब्रेशन प्रोड्यूस हो रही होती है बच्चों, तो उसमें मैकेनिकल energy भी प्रोड्यूस हो रही होती है साथ, जिसकी वजह से वाइब्रेशन कंटिन्यूटी में चलती है। अब अगर उस बॉडी में friction या फिर रेजिस्टिव फोर्स एंटर हो जाए कोई, तो उससे क्या होगा कि after some time mechanical energy उसकी कम होना शुरू हो जाएगी, रिड्यूस होना शुरू हो जाएगी। जैसे जैसे मैकेनिकल energy रिड्यूस होगी उस तरह उस तरह से oscillation यानी कि वाइब्रेशन आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाएगी। अब ऐसी बॉडी जिसमें वाइब्रेशन हो रही है और साथ में कोई रेजिस्टिव फोर्स भी मौजूद है, यानी कि कोई ऐसी फोर्स मौजूद है जो उन वाइब्रेशंस को रेजिस्ट करवा रही हैं, यानी रोक रही हैं, तो ऐसी oscillation को हम कहेंगे damped oscillations. यहाँ पे एक छोटी सी डायग्राम है। हम लोगों ने बात की थी वाइब्रेशन क्या होती है कि मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन तक बॉडी जाती है एंड then वापस वो अपनी मीन पोजीशन पे आती है। इस पूरे एक साइकिल को हम वाइब्रेशन कहते हैं। इस पूरा प्रोसेस के अंदर जो हमारा मीन टू एक्सट्रीम हमारा डिस्टेंस होगा उसको हम डिस्प्लेसमेंट कहेंगे। जैसे कि इस एग्जांपल में आप लोग यहाँ पे इस डायग्राम में देख सकते हैं कि एक बॉडी ने मूव करना शुरू किया from its mean position to extreme position और फिर वापस रिटर्न होना शुरू हुई। यूँ एक वाइब्रेशन का साइकिल कंप्लीट हुआ। अब damped oscillation में क्या होगा कि जब इसके ऊपर कोई रेजिस्टिव फोर्स पड़ेगी तो ये oscillation आहिस्ता आहिस्ता डैम्प्ड होती जाएगी, यानी कि कम होती जाएगी। जिस तरह जिस तरह से डैम्पिंग होगी वैसे वैसे एम्पलीट्यूड इसके अंदर कम होता जाएगा। एम्पलीट्यूड हम लोगों ने पढ़ा था बेटा कि ये होता है कि हम एक्सट्रीम पोजीशन पर जाए किसी भी इधर साइड या इधर डायरेक्शन में मीन पोजीशन से, यानी कि इस मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन तक जा रहा है ईदर वे, यानी कि राइट साइड पे जा रहा है देन लेफ्ट साइड पे जा रहा है। आहिस्ता आहिस्ता जब डैम्पिंग का प्रोसेस शुरू होगा तो वाइब्रे वाइब्रेशंस में एम्पलीट्यूड कम होना शुरू हो जाएगा और एक टाइम आएगा जब वाइब्रेशन बिल्कुल रुक जाएगी। तो इस सारे प्रोसेस को हम कहते हैं Damped Oscillation. इसकी एक एग्जांपल है शॉक एब्जॉर्बर। गाड़ियों में शॉक एब्जॉर्बर होता है, उसका काम क्या होता है गाड़ियों में, जब जब गाड़ी हम स्पीडली या फिर फ्रीक्वेंटली ड्राइव कर रहे हैं, स्मूथली ड्राइव कर रहे हैं, बट ऐसी कोई रोड आ गई है जहाँ पे बहुत ज़्यादा पत्थर हैं, बहुत ज़्यादा बम्प्स मौजूद हैं, ऐसी रोड पे ड्राइव करते हुए गाड़ी में वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगी। अब उस वाइब्रेशन के दौरान शॉक एब्जॉर्बर क्या करता है, एक तो एक्सीडेंट्स को प्रिवेंट करता है और दूसरा एनर्जी को रिस्टोर करके ऑयल में हमारे चलने में गाड़ी को मदद देता है। तो इस तरह से शॉक एब्जॉर्बर जो कि गाड़ियों में मौजूद है, ऑटोमोबाइल्स में मौजूद है, ये एग्जांपल है किसकी, Damped oscillations की। आगे चलते हैं वेव मोशन। वेव मोशन क्या है? A wave is a disturbance in a medium which causes particles to undergo vibratory motion about their mean position in equal interval of time. यानी कि वेव एक ऐसी डिस्टर्बेंस है एक मीडियम के अंदर, किसी भी मीडियम के अंदर ऐसी डिस्टर्बेंस जो कि क्या कॉज करती है, पार्टिकल्स को अंडरगो करती है वाइब्रेटरी मोशन में। यानी कि एक मीडियम में अगर कुछ पार्टिकल्स मौजूद हैं तो उस मीडियम में ऐसी डिस्टर्बेंस जो कि उन पार्टिकल्स को मूव करने में या एक जगह से दूसरी जगह पे जाने में मदद करे, इसको कहते हैं वाइब्रे वेव। अब इसमें क्या होता है कि जब एक पार्टिकल में कोई मीडियम मौजूद है और वहाँ पे वेव प्रोड्यूस होना शुरू होती है तो मीडियम आहिस्ता आहिस्ता वाइब्रेटरी मोशन में चला जाता है, जिसकी वजह से वो मूव करता है। और वो क्या, किस तरह से मूव करता है, अपनी मीन पोजीशन पे, यानी अपनी पोजीशन नहीं चेंज करता, जिस पोजीशन पे वो खड़ा होता है। जैसे अगर लेफ़्ट साइड पे एक मीडियम के हमारे एक मीडियम में लेफ़्ट साइड पे कोई पार्टिकल मौजूद है तो वो रहेगा लेफ़्ट साइड पे ही, बट आहिस्ता आहिस्ता वाइब्रेटरी मोशन उसको मूव कर करवाएगा किस तरह से, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, यानी कि वेव्स एक जितने इंटरवल ऑफ टाइम में मूव करेंगी और पार्टिकल अपनी जगह पर अपनी ही जगह पर अपनी मीन पोजीशन पर फिक्स रहकर वाइब्रेशन करेगा। इसकी हमारी बुक में एग्जांपल है dipping pencil in a water tub. आप लोगों ने क्या करना है बच्चों, एक वाटर टब लेना है, उसके अंदर एक पेंसिल खड़ी करनी है और पेंसिल को अप एंड डाउन मूव करना शुरू करना है। उसमें कोई पार्टिकल, उन लोगों ने हमारे पास बुक में जो पार्टिकल मेंशन किया हुआ है वो ये है कि एक कॉक रखा हुआ है उन्होंने एक वाटर टब के अंदर। आप कोई भी अपने पास प्रैक्टिकल करने के लिए चीज़ रख सकते हो, कोई बॉल रख लो या कुछ भी इस तरह का पार्टिकल अपने वाटर टब में रखें, देन पेंसिल को अप एंड डाउन आहिस्ता आहिस्ता मूव करना शुरू करें। जैसे जैसे आप अप एंड डाउन मूव करेंगे आप कुछ इस तरह के रिपल्स बनते हुए यानी कि लहरें बनती हुई देखेंगे पानी में। एक सर्टेन टाइम के बाद क्या होगा कि अगर इस जगह पे हमारा पार्टिकल मौजूद है तो वो लहरें इतनी ज़्यादा बनना शुरू हो जाएंगी कि इस पार्टिकल तक पहुंच जाएं।
एज सून एज पार्टिकल को वो लहरें, वो रिपल्स हिट करेंगे तो पार्टिकल अपनी जगह पे, आपका बॉल या आपका कॉक अपनी जगह पर रहकर अप एंड डाउन मूव करना शुरू करेगा और उसके अंदर वाइब्रेशन प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएगी। ये एग्जांपल है वेव मोशन की। देन सेकेंड एग्जांपल जो बुक में डिस्कस की हुई है वो है wave produce in a rope. एक रस्सी लें, उसके ऊपर एक नॉट बांध दें, उसको एक साइड को हमने फिक्स कर देना किसी वॉल से या किसी भी ऐसी हार्ड सरफेस से कि जो कि उसको ग्रिप कर सके। एंड देन अब ऑपोजिट साइड ऑफ रोप हम लोगों ने यूज़ करनी है। सेंटर में सपोज हम लोगों ने यहाँ पे एक नॉट बांध दी है। अब जो ऑपोजिट साइड ऑफ रोप है उससे हम लोगों ने उसको ऊपर नीचे मूव करना शुरू करना है। जैसे जैसे हम ऊपर नीचे मूव करना शुरू करेंगे तो एक सर्टेन पॉइंट के बाद इस रोप में वाइब्रेशन प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएगी। उस वाइब्रेशन से क्या होगा कि जो नॉट है ये अपनी मीन पोजीशन पे ही रह के ऊपर नीचे वाइब्रेट करना शुरू कर देगी। ये भी किस वजह से है? वेव मोशन के प्रोसीजर की वजह से। इस प्रोसेस के आगे दो कैटेगरीज हैं। वेव मोशन, वेव्स की दो कैटेगरीज होती हैं, पहली मैकेनिकल वेव्स, दूसरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। ये एक इम्पॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन भी है। बात करते हैं कि मैकेनिकल वेव्स क्या होती हैं। ऐसी वेव्स जिनको कोई मीडियम रिक्वायर्ड हो मूव करने के लिए, प्रोपगेट करने के लिए, यानी कि बनने के लिए। तो ऐसी वेव्स जिनको कोई मीडियम रिक्वायर्ड है, किस तरह का, जैसे एयर, वाटर या इस तरह का कोई मीडियम रिक्वायर्ड है, तो उनको हम कहेंगे मैकेनिकल वेव्स। ठीक है, इसकी एग्जांपल है वाटर वेव्स। ऑब्वियसली ऐसी वेव्स जो कि पानी के अंदर बननी है उनके लिए पानी होना ज़रूरी है, वाटर का मीडियम होना ज़रूरी है। इसी तरह से साउंड वेव्स कभी भी एक जगह से दूसरी जगह पे साउंड तब तक पास नहीं हो सकेगा जब तक हमारे पास एयर का मीडियम मौजूद नहीं होगा। इसी तरह से अगली एग्जांपल है स्ट्रिंग एंड स्प्रिंग वेव्स में, यानी कि हमें स्ट्रिंग या स्प्रिंग में वेव्स को प्रोड्यूस करने के लिए अगेन हमें मीडियम रिक्वायर्ड है। ऐसा नहीं हो सकता कि हम स्प्रिंग में मोशन प्रोड्यूस करें विदाउट स्प्रिंग, तो हमें मीडियम रिक्वायर्ड है। ऐसी तमाम वेव्स जिनको मूव, जिन, जिनको कोई मीडियम रिक्वायर्ड होता है प्रोडक्शन के लिए, उसको हम कहते हैं मैकेनिकल वेव्स। दूसरी तरफ बात करते हैं दूसरी कैटेगरी की, जो है electromagnetic waves. Electromagnetic waves basically mechanical waves का ऑपोजिट है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स वो वेव्स हैं जिनको अपनी प्रोपगेशन के लिए यानी बनने के लिए किसी दूसरे मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है। इसकी एग्जांपल है रेडियो वेव्स। हम लोग अपने फ़ोन्स में या अपने घरों में रेडियो लगाते हैं तो बगैर किसी मीडियम के, बगैर किसी नेसेसरी इक्विपमेंट के वो वेव्स हम तक ट्रांसफ़र हो रही हैं। इसी तरह से एक्सरेज हैं, जब आप बीमार हो, कोई कोई आपके घर में अगर बीमार हुआ और आप उसका एक्सरे करवाने के लिए जाओ तो वो एक्सरे करते हुए उनको कोई मीडियम रिक्वायर नहीं होता, वो सिर्फ एग्जामिन करेंगे और आपको आपका एक्सरे पकड़ा देंगे। उनको बगैर किसी एयर या वाटर के मीडियम के या कोई कंपलसरी मीडियम के वो वेव्स प्रोड्यूस हो सकती हैं एक्सरे की। इसी तरह से जो टीवी हम लोग घर में देख रहे हैं, टीवी वेव्स भी ऐसी वेव्स हैं जिनको प्रोपगेशन के लिए यानी कि बनने के लिए टेलीविज़न वेव्स को किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं है। और इसी तरह से लाइट और हीट वेव्स को भी कोई मीडियम रिक्वायर्ड नहीं है। एक कमरे में अंधेरा है, वहाँ पे एयर नहीं है, वाटर नहीं है, तब भी आप लाइट ऑन करोगे तो लाइट पास हो जाएगी, हीटर रखोगे तो हीट पास हो जाएगी। ऐसे वेव्स जिनको कोई मीडियम रिक्वायर्ड ना हो उसको कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, जिनकी ये एग्जांपल्स हैं। आई होप बच्चों आप लोगों को ये लेक्चर बहुत इजी लगा होगा और समझ आ गई होगी। अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़।